तो अगर आप Upstox के अंदर mutual funds में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप mutual fund वगैरह के बारे में देख सकते हो। शुरुआती बिल्कुल बिगिनर फ्रेंडली आप कैसे कैसे mutual fund को सेलेक्ट कर सकते हो। गो थ्रू एक प्रोसेस जो होता है, जो mutual fund को सेलेक्ट करने से पहले आपको ध्यान में रखना चाहिए, उसके बारे में आज की इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो अगर आप Upstox को इस्तेमाल वगैरह करना चाहते हो तो आपको डीमैट वगैरह अकाउंट वगैरह बनाना पड़ेगा Upstox के अंदर, जिसके लिए मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जो कि रेफरल लिंक है, जिससे मुझे इनडायरेक्टली फ़ायदा होगा अगर आप बनाओगे अकाउंट तो मेरी लिंक से, जिससे आपको भी फ़ायदा हो सकता है क्योंकि मैं आपको क्वालिटी कंटेंट दे पाऊंगा। तो अकाउंट वगैरह आपका बनने के बाद ऐसा कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा जब अकाउंट वगैरह फिट हो जाएगा आपका सब कुछ, बैंक अकाउंट वगैरह सब ठीक है। उसके बाद आपको mutual fund में ये बीच में ऑप्शन दिख जाता है mutual fund का, इस पर क्लिक करना होता है। और सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी रिस्क एपेटाइट कितनी है, मतलब आप कितना कहां तक कितना रिस्क लेने के लिए तैयार हो, क्योंकि आपको पता है हाई रिस्क मतलब हाई रिटर्न्स और कभी कभार हाई लॉसेस भी। हाई रिस्क मतलब हाई रिटर्न्स और हाई लॉसेस भी, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। और आपको ये भी बात पता है कि आपको पैसे की ज़रूरत कभी भी पड़ सकती है, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे पड़ सकती है। तो उस हिसाब से यहाँ पर बहुत ही सारी कैटेगरीज होती हैं mutual funds की, जो कि आप यहाँ पर आकर देख सकते हो व्यू ऑल कैटेगरीज में क्लिक करके, scroll down view all categories, और इतनी सारी कैटेगरीज होती हैं। तो इन सब के बारे में भी हम बात करेंगे, इन सब के ऊपर बहुत सारी चीज़ें बन सकती हैं, उन सब के बारे में हम इन फ्यूचर बात करने ही वाले हैं। ये इक्विटी होती है बेसिकली, इस कैटेगरी में इक्विटी का मतलब बेसिकली आप stock market ही कह सकते हो, equity is equal to stock market. तो ये सारे stock market में आपके इन्वेस्टमेंट्स कराते हैं, जो ये सारी कैटेगरीज हैं। लेकिन अगर आप सारे के सारे फंड्स देखना चाहते हो कि जितने भी सारे फंड हैं यहाँ पर Upstox के अंदर, तो आपको यहाँ पर व्यू ऑल फंड्स पे क्लिक करना पड़ेगा। वैसे तो और भी बहुत ज़्यादा mutual funds हैं Upstox के अंदर, इतने सारे लिस्टेड हैं, ठीक है। तो ये यहाँ से शॉर्टेड कर रखे हैं CAGR, मतलब compound annual growth returns, CAGR की ये फुल फॉर्म हो जाती है, ये उसके हिसाब से कर रखे हैं। उसके बाद आप यहाँ क्लिक करके इसको एक्सपेंस रेशियो पे भी सेट कर सकते हो, जिससे आपको पता चल जाएगा सबसे कम एक्सपेंस रेशियो वाला जो mutual fund है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। तो ये ऑल फंड्स आप चाहो तो यहाँ देख सकते हो। अब अगर आप कोई स्टॉक फंड जैसे मतलब mutual fund पिक करने की सोच रहे हो तो उसका गो थ्रू प्रोसेस क्या होता है, कैसे कैसे आपको क्या क्या चीज़ें देखनी होती हैं। तो हम एग्जाम्पल के तौर पे इंडेक्स फंड ले लेते हैं। आपको पता है, सबसे पहले तो यही पता होना जरूरी है कि ये जो इंडेक्स फंड होता है निफ्टी 50 इंडेक्स फंड, इसका मतलब ये होता है कि मार्केट की निफ्टी 50 निफ्टी 50 मतलब मार्केट की जो इंडिया की टॉप 50 कंपनीज हैं उनके अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट होगी। मतलब ये जो mutual fund होता है इसकी अपनी कोई पर्सनल चॉइस नहीं होती, ठीक है। इसमें इनका मन नहीं होता कि किसमें कहाँ कितनी क्या इन्वेस्टमेंट करनी होती है। बेसिकली mutual fund काम ही इस तरीके से करता है कि आप किसी एक्सपर्ट को अपने पैसे देते हो और वो आपके बिहाफ पे इन्वेस्टमेंट वगैरह करता है, उसको आप छोटी बहुत फीस भी थोड़ी बहुत फीस भी देते हो जिसे एक्सपेंस रेशियो कहा जाता है। लेकिन ये वाला जो फंड होता है इसका ऐसा कुछ नहीं होता। जो इंडिया की टॉप 50 कंपनीज होती हैं जो कि बदलती भी रहती हैं, चेंज भी होती रहती हैं, उनके अंदर इन्वेस्टमेंट ये वाले फंड करवाते हैं जो निफ्टी 50 के इंडेक्स फंड होते हैं। ऐसे ही एस एंड बी के भी हो जाते हैं या निफ्टी 50 100 भी हो जाते हैं, इंडिया की जो टॉप 100 कंपनीज है उस तरीके से ही काम करते हैं। तो इसका एग्जाम्पल हम लेके देखने वाले हैं, ठीक है। ट्रैकिंग एरर, सबसे पहले ट्रैकिंग एरर आपको देखना होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया ही जो निफ्टी फिफ्टीज होती हैं ये कंपनी वेरीज भी करती हैं, चेंज भी होती रहती हैं। तो यहाँ पर चेंजिंग के साथ साथ जरूरी है कि ये जो फंड है ये भी अपने स्टॉक्स की जो प्लेसमेंट्स है, जो एलोकेशन है, मतलब कितने पैसे किस स्टॉक में जाने चाहिए, वो भी चेंज करते रहना पड़ेगा इस mutual fund को। तो उसमें उसे को ट्रैक करते रहने के लिए मार्केट के हिसाब से जो टॉप 50 कंपनीज हैं उन्हें ट्रैक करते रहने के लिए ट्रैकिंग एरर का मतलब किसी भी तरीके के एरर का बहुत ही कम होना जरूरी है, क्योंकि ह्यूमंस हैं तो एरर तो होगा ही होगा, लेकिन जितना कम हो उतना ज्यादा जरूरी है, इतना ज्यादा सही है, ठीक है। तो ट्रैकिंग एरर यहाँ पर लो होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बताना भूल गया, ये एक छोटी सी लाइन भी यहाँ पर और होती है, इक्विटी। सबसे पहले इक्विटी का मतलब हो जाता है कि stock market, ठीक है। इंडेक्स, इंडेक्स का मतलब हो जाता है कि जो शेयर मार्केट में ऑलरेडी जैसे निफ्टी 50 है, निफ्टी 100, एस एंड पी 250, तो ये इंडेक्स बेसिकली कैटेगरी है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया ही था, और भी बहुत सारी कैटेगरीज हो सकती हैं यहाँ पर, ये सारी कैटेगरीज आप क्लिक करके देख सकते हो। तो क्योंकि हमने इंडेक्स फंड चूज करा था तो यहाँ पर इक्विटी के बगल में, इक्विटी के साइड में इंडेक्स लिख के आएगा। अगर हम लार्ज कैप कर लेते तो लार्ज कैप लिख के आएगा। तो ये चीज़ भी आपको देखना बहुत ज़रूरी है। अगर हम सिर्फ और सिर्फ ट्रैकिंग एरर या और भी चीज़ें, एक्सपेंस रेशियो, वो सब देखते हैं, लेकिन ये वाली लाइन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और फिर ये आ जाता है डायरेक्ट ग्रोथ। डायरेक्ट ग्रोथ का मतलब हो जाता है यहाँ पर कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर जो भी आपको ग्रोथ होता रहेगा, जो भी रिटर्न्स मिलते रहेंगे, वो डायरेक्टली इन्वेस्ट होते रहेंगे, ठीक है। साथ के साथ आपने इतने इन्वेस्ट करे, इतना हुआ तो वो पूरा का पूरा अब इतना ही वहां पर हो गया फिक्स, और उसी के ऊपर आपको रिटर्न्स मिल रहा है। फिर इतना हुआ, उसके ऊपर रिटर्न्स मिल रहा है, तो ये डायरेक्ट ग्रोथ हो जाता है। और इसके अंदर भी कई सारे पार्ट्स होते हैं जिनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है यहाँ पर फंड साइज, ठीक है। फंड साइज का मतलब है ये कितने ज़्यादा इनके पास एसेट्स हैं, कितना ज़्यादा इनके पास अमाउंट्स है, कितने ज़्यादा इनके पास इन्वेस्टर्स हैं जो इनके लिए इन्वेस्टमेंट्स वगैरह कर रहे हैं, जो इनके अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं इस फंड के अंदर। तो इस इन्वेस्टमेंट का जो अपने आप में जो इस mutual fund का साइज है वो अपने आप में बहुत हाई है। तो ये ग्रीन यहाँ पर लिख के आ रहा है ऑब्वियसली। इसके बाद आ जाता है एक्सपेंस रेशियो। एक्सपेंस रेशियो का मतलब हो जाता है कि कितनी आपको एक फीस इन्हें देनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आप तो यहाँ पर अपने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो। अब निफ्टी फिफ्टी बदल भी रही है, ठीक है, मतलब टाइम टू टाइम चेंज हो रही है, तो उसके अंदर इन लोगों को ट्रैक वगैरह करना पड़ रहा है। जो इनका एक मैनेजमेंट है, पूरा पीछे मैनेजमेंट होता है, और जो एक फंड मैनेजर होता है उसके भी चार्जेस वगैरह होते हैं, तो उसके लिए एक्सपेंस रेशियो चार्ज करा जाता है, जो कि यहाँ पर लिख के आ जाता है। उसके बाद आती है सी ए जी आर। सी ए जी आर का बेसिकली मतलब हो जाता है कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रिटर्न्स। मैंने आपको बताया ही था इसकी full form compound annual growth returns. इसका मतलब होता है कि आपके एनुअली जो भी रिटर्न्स आ रहे हैं हर साल, एनुअली का मतलब सालाना, उसमें जो भी आपके रिटर्न्स, आप क्योंकि आपने इतनी अगर इन्वेस्टमेंट करी है तो वो साल में इतनी ज़रूर होगी, क्योंकि अगर इंडिया ऊपर की तरफ जा रहा है, ग्रोथ हो रही है, अगर कुछ नहीं हुआ ऐसा जैसे कोरोना वगैरह आ गया था या कुछ ऐसा हादसा टाइप चीज़ नहीं हुई, तो ग्रोथ तो होती है चीज़ों में, ठीक है। तो अगर आपने इतने पैसे इन्वेस्ट करे और इतने वो हो गए तो वो हो गया, अब आपको इस, इस अमाउंट के ऊपर रिटर्न्स मिल रहे हैं, ठीक है, इतने अमाउंट्स के ऊपर रिटर्न्स मिल रहे हैं, इसी को कहते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। आपका जो फंड था, जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट थी, अब वो कंपाउंडिंग में है, उसके ऊपर रिटर्न्स मिल रहे हैं, फिर उसके ऊपर रिटर्न्स मिल रहे हैं, वो अमाउंट बढ़ता चला जा रहा है, तो वो है यहाँ पर कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रिटर्न्स, ठीक है। जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट है उतने टाइम पीरियड के अंदर आपको कंपाउंडिंग के साथ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ तीन हजार रुपए जैसे आपने इन्वेस्ट करे थे सिर्फ तीन हजार के ऊपर अब आपको रिटर्न्स मिल रही है, नहीं, क्योंकि वो ग्रोथ भी हुए जा रही है साथ के साथ, तो वो तीन हजार भी बढ़ते चले जा रहे हैं, उसके ऊपर टोटल जो इंटरेस्ट मिल रहा है उसे कहते हैं सी ए जी आर, वो भी एनुअली, ठीक है, एनुअली हर सालाना। तो यहाँ पर पाँच साल का सी ए जी आर है सोलह परसेंट, सोलह पॉइंट नौ परसेंट, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा, मतलब सबसे ज़्यादा तो नहीं, लेकिन एक सेफेस्ट कैटेगरी हो जाती है इंडिया की जो टॉप फिफ्टीन फिफ्टी कंपनीज हैं उसके अंदर इन्वेस्टमेंट हो रही है, ठीक है। आप यहाँ से ये देख भी सकते हैं अपने हिसाब से, all time five, five years, three years, one year, six months, one month, ये सब क्लिक करके आप देख सकते हैं। और फिर बगल में एफ डी के रिटर्न्स भी हैं, ठीक है। तो एफ डी का तो स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है मामला, आपको पता ही है, सात परसेंट आठ परसेंट जो भी आपकी बैंक आपको रिटर्न दे रही है वो होता है। फिर आ जाता है minimum S I P. Minimum S I P आपको यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ की करनी पड़ती है एस I P अगर आप शुरू करने जा रहे हैं तो।
ये हम इस, इस फंड का एग्जांपल ले रहे हैं, ये जो पर्टिकुलर फंड है, ये जो हमने रैंडमली ऐसे ही उठा लिया, तो ये मैं आपको बस बताना, बता रहा हूँ। ये फंड लॉन्च हुआ था इस मतलब इस डेट को 1 जनवरी 2013 में, 11 साल पहले कम से कम, तो काफ़ी पुराना फंड इसे हम कह सकते हैं। लॉक इन पीरियड कुछ भी नहीं है, मतलब आप इसके अंदर जब चाहें तब एग्जिट भी ले सकते हैं, एग्जिट मार सकते हैं, आपको पैसे की ज़रूरत है आप निकाल सकते हैं तुरंत, कोई लॉक इन पीरियड नहीं है। N A V, N A V मतलब हो जाता है कि इस जो फंड का जो म्यू-, पूरा mutual fund है, इसके अंदर जो एक यूनिट है, एक नग कह सकते हैं, उसका प्राइस इतना है 151.76 रुपीज। जैसे एक शेयर का प्राइस हो जाता है ना, वैसे ही इस mutual fund के एक शेयर ही कह सकते हैं, उसका प्राइस ये है, जो कि घटता या बढ़ता भी रहता है, आपको पता ही है। तो 19 फरवरी 2024 के हिसाब से ये इतना है, ठीक है। ए यू एम का मतलब हो जाता है एसेट अंडर मैनेजमेंट, ठीक है, कितना अमाउंट इस फंड के पास है, ये जो फंड है U T I Nifty 50 index fund, इसके पास कितना अमाउंट है, कितने एसेट्स हैं, कितना पैसा है जो इसके अंडर है, जो इन्वेस्टमेंट इनके अंदर हो रही है, वो है 15,000 करोड़। ये भी, ये सब चीज़ें आपको देखनी होती हैं जब आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट करने जाते हो। एक्सपेंस रेशियो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, वो यहाँ पर इनका 0.21% है, जो कि पूरे साल का होता है, लेकिन कटता हर दिन है। हर दिन कटने का मतलब है कि आपको 365 से डिवाइड मल्टीप्लाई जो भी जैसे भी परसेंटेज निकालनी होती है, आपको पता ही है, वो परसेंटेज निकालनी अगर आप निकालने जाते हो तो 0.21% आपको पूरे साल में देना होता है। तो पर डे में आपको जो भी देना पड़ेगा 0.0.000 कुछ परसेंट आपको देना पड़ता है पर डे के हिसाब से एक्सपेंस रेशियो। तो वो आप परसेंटेज निकाल सकते हो कि कितना एक्सपेंस रेशियो पर डे आपको देना पड़ता है, ये पूरे साल का होता है। बेंचमार्क यहाँ पर ये है, बेंचमार्क निफ्टी 50, इंडिया की टॉप 50 कंपनीज, ठीक है। फिर आता है फंड प्लान, ये भी आपको बहुत ध्यान से सोच समझ के चूज करना होता है। ग्रोथ का मतलब हो जाता है जो भी रिटर्न्स आपके होंगे वो आपके री इन्वेस्ट होते चले जाएंगे, कुछ भी नहीं होगा डायरेक्ट, मतलब आपने पैसे इन्वेस्ट करे, आप भूल गए, आपके पैसे रिटर्न्स वगैरह सब कंपाउंडिंग हुए जा रही है, कोई दिक्कत नहीं। डिविडेंड पे आउट मतलब सालाना आपको यहाँ पर डिविडेंड्स मिलेंगे, ठीक है, आपकी जो इन्वेस्टमेंट्स है उसके ऊपर आपको साल में डिविडेंड्स मिलते चले जाएंगे। डिविडेंड्स री इन्वेस्टमेंट मतलब जो भी आपके डिविडेंड्स निकलेंगे हर साल उसके ऊपर आपको मत-, मतलब उस वो भी री इन्वेस्ट हो जाएंगे, डिविडेंड्स निकलेंगे फिर री इन्वेस्ट होंगे, इसमें अंतर है। तो ये इस तरीके के तीन प्लान होते हैं जिनके बारे में डिटेल में ऑब्वियसली हम बात करेंगे। तो यहाँ पर ये भी आपको चूज करने होते हैं देख के, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर आ जाता है कैलकुलेट, आप रिटर्न्स वगैरह कैलकुलेट करना चाहते हैं तो अगर आप मंथली करते रहते हैं पाँच सौ रुपये तीन साल तक, तो आपके साथ मतलब यहाँ पर आपका ये होगा, जो आपकी इन्वेस्टमेंट होगी वो होगी अट्ठारह हज़ार रुपये और जो आपके रिटर्न्स होंगे वो हो जाएंगे यहाँ पर बाईस हज़ार आठ सौ इकतीस रुपये। ठीक है, जो आपको कुल अमाउंट मिलेगा अठारह हज़ार की इन्वेस्टमेंट पे बाईस हज़ार आठ सौ इकतीस रुपये मिलेंगे आपको तीन साल तक। लेकिन अगर तीन साल से इसको दस साल कर दिया जाए तो कुछ सिनेरियो अलग हो जाता है। इसी को कहते हैं कंपाउंडिंग, मतलब कंपाउंडिंग, पावर ऑफ कंपाउंडिंग। ठीक है, आपने इन्वेस्टमेंट करी साठ हज़ार रुपये की, सिक्सटी थाउजेंड, और आपको मिलेंगे one point three seven lakh rupees. यहाँ पर जो आपकी ग्रोथ हुई आपके फंड की, आपकी इन्वेस्टमेंट्स की, वो हुई यहाँ पर एक सौ सत्ताईस परसेंट, मतलब एक सौ अट्ठाईस के आसपास परसेंट की आपको रिटर्न्स मिल गई। ये होती है कंपाउंडिंग, पावर ऑफ कंपाउंडिंग, आपको पता ही है इसके बारे में। लेकिन अगर आपने वन टाइम करा पाँच हज़ार रुपये, जो कि है मिनिमम, क्योंकि इस फंड के अंदर वन टाइम का जो मिनिमम है वो पाँच हज़ार रुपये है। एस I P अगर आप चालू करते हैं तो वो पाँच सौ रुपये से हो जाती है। तो इस तरीके से कुछ ये फंड काम करता है। दस साल के लिए अगर आपने छोड़ दिया तो पाँच हज़ार के आपके हो जाएंगे उन्नीस हज़ार रुपये। एक ही बार आपने पाँच हज़ार रुपये छोड़े, दस साल बाद उन्नीस हज़ार रुपये आपके हो गए। तो ये इस तरीके से काम करता है। उसके बाद फीस, टैक्स, वो सब भी देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। एग्जिट लोड यहाँ पर कुछ नहीं है। तो इंडेक्स फंड के अंदर ये भी एक चीज़ होती है, एग्जिट लोड, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। एग्जिट लोड का मतलब जैसे ही आपने अपने फंड्स को सेल आउट करने की कोशिश करी, आपने सोचा कि अब मुझे पैसे की ज़रूरत है, मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ, तो वो आपको वहाँ पर आपकी जो भी एग्जिट अमाउंट होगा उसके ऊपर कुछ परसेंटेज देनी होती है। काफ़ी सारे फंड्स में ये एक परसेंट, दो परसेंट, वन पॉइंट फाइव परसेंट भी हो जाती है। अब आपको लगेगा एक दो परसेंट क्या होता है। एक दो परसेंट अगर आपके एक लाख, दो लाख, तीन लाख रुपए हैं तो उसके ऊपर आपको एक दो परसेंट एग्जिट लोड देने में तकलीफ होती है ऑब्वियसली। लेकिन इंडेक्स फंड में ऐसा कोई एग्जिट लोड नहीं होता। और टैक्सेशन, आपको टैक्सेशन के ऊपर भी डिटेल्ड वीडियो मिलेंगी ऑब्वियसली। टैक्सेशन इस तरीके से काम करती है, short term capital gain, long term capital gain. ठीक है, उसके ऊपर शॉर्ट टर्म के ऊपर आपको देनी पड़ती है fifteen percent, long term capital gain के ऊपर आपको देनी पड़ती है टेन परसेंट। शॉर्ट टर्म एक साल के अंदर आपने इन्वेस्टमेंट सेल करी तो, लॉन्ग टर्म एक साल के बाद आपने इन्वेस्टमेंट सेल करी तो, लॉन्ग टर्म ये आपने तीन हजार रुपये आज इन्वेस्ट करे और तीन हजार रुपये चार महीने बाद इन्वेस्ट कर दिए, तो वो चार महीने बाद जो इन्वेस्टमेंट करी है ना आपने, उसके बाद के बारह महीने वो काउंट होते हैं। ठीक है, इस तरीके से ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन काम करती है। ऐसा नहीं कि आप एसआईपी करे जा रहे हो आज से और आपकी लास्ट एसआईपी हुई थी दिसंबर में, उसके बाद आपने जनवरी में सेल आउट कर दिया तो आपको टैक्स नहीं देना पड़ता। नहीं, जो आपने दिसंबर में जो करी थी इन्वेस्टमेंट वो अभी भी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में आ रही है। ठीक है, जो दिसंबर में करी थी वो ही अगले दिसंबर तक अगर वेट करे तब जाके आपका वो लॉन्ग टर्म में आएगा।
बारह महीने बाद, ठीक है। इस तरीके से ये चीज़ काम करती है। उसके बाद एनालिसिस होती है, मतलब ये जो इन्वेस्टमेंट फंड है जो भी आप चूज करोगे उसके अंदर नीचे आके उस इन्वेस्टमेंट फंड ने, उस mutual fund ने कहाँ कहाँ कितनी कितनी कैसे कैसे इन्वेस्टमेंट कर रखी है और जो फंड मैनेजर है वो क्या है, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। नीचे जो फंड मैनेजर्स हैं उनका नाम, उनका ईयर्स, कितने सालों का उन्हें एक्सपीरियंस है, दो फंड मैनेजर हैं यहाँ पर, और रिस्क ऑब्वियसली stock market है तो रिस्क तो हमेशा हाई ही रहेगा। उसके बाद ये फंड हाउस है जो कि है यूटीआई, टोटल एनम इनका इतना है, मतलब जो यूटीआई है इनके काफ़ी सारे और भी mutual fund चल रहे होंगे, ये अकेला नहीं है, तो इनके पास एसेट अंडर मैनेजमेंट इतना है, मतलब एक लाख पचपन हजार एक सौ इकसठ करोड़ रुपए के आसपास का। रैंक एट पे ये लोग काम कर रहे हैं पूरे इंडिया के अंदर, आठवीं रैंक पे हैं ये। यहाँ पर आप इस mutual fund के बारे में जो भी आप चूज करोगे, हम तो एग्जाम्पल ले रहे हैं, उसके बारे में आप पढ़ सकते हो, सारी डिटेल्स में ये चीज़ें देख सकते हो। अब आती है सबसे बात ज़रूरी होल्डिंग्स की, जो कि आप यहाँ पर भी क्लिक करके देख ही सकते थे, what is in this fund. तो ये जो mutual fund है वो कहाँ कहाँ आपकी कितनी कितनी फंड्स में इन्वेस्ट, किस किस स्टॉक में, क्योंकि इक्विटी है तो stocks में इन्वेस्टमेंट होगी, तो कहाँ कहाँ ये फंड हमारी इन्वेस्टमेंट कराएगा। तो सबसे मेन बात, इस जो फंड है इसने पूरे सौ परसेंट जो अमाउंट्स हैं उसे इक्विटी में डाल रखा है, इन्वेस्ट कर रखा है। और सबसे मैंने आपको बताया ही था क्योंकि ये एक इंडेक्स फंड है तो ये जो फंड है ये अपनी मर्जी का मालिक नहीं है, इसे निफ्टी फिफ्टी के हिसाब से काम करना होता है कि जो भी टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं उसके अंदर इन्वेस्टमेंट हो, वो भी लाइन वाइज। अब ये होता है सेक्टर्स, तो आप यहाँ व्यू ऑल सेक्टर्स पे करके देख सकते हो कि किस किस सेक्टर में कितने कितने परसेंट यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। तो ये एक इंडेक्स, इंडेक्स फंड है, तो मैंने बताया ही था आपको कि इनकी अपनी कोई खास चॉइस नहीं है। होल्डिंग्स, उसके अंदर जो इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं, मतलब अगर आपने पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करे तो उस पचास हज़ार रुपये के ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट के आसपास H D F C bank में इन्वेस्ट होंगे, फिर दस परसेंट रिलायंस में इन्वेस्ट होंगे। ऐसे करते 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 आपके उस पचास हज़ार रुपये के zero point twenty eight percent U P L limited में इन्वेस्ट होंगे, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ मतलब टाइम टू टाइम चेंज भी होती रहती है, अपडेट भी होती रहती है, जिसकी ट्रैकिंग इस फंड को करनी होती है। तो इस तरीके से ये फंड इस मतलब इन इन सारे stocks के अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट कराता है। और क्योंकि ये एक इंडेक्स फंड है तो अगर मैं कोई सा भी दूसरा इंडेक्स फंड यहाँ पर चूज कर लूँ, एक सेकेंड, यहाँ पर ये दूसरा जैसे हो गया इंडेक्स फंड ही है ये भी, और इसके अंदर भी अगर मैं जाके देखने लगूँ कि इसने कहाँ कहाँ पर क्या क्या इन्वेस्टमेंट करा रखी है, तो इसकी भी होल्डिंग्स में वही सेम चीज़ें दिखाई देंगी, ग्यारह पॉइंट फिफ्टी सिक्स परसेंट, दस परसेंट, यहाँ पर सात परसेंट, और नीचे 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 आते आते नीचे नीचे यूपीएल लिमिटेड में ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी एट परसेंट। तो ये काम उसी हिसाब से करेगा जिस हिसाब से इंडेक्स मतलब मार्केट के हिसाब से जो टॉप 50 कंपनीज होंगी। तो इस तरीके से ये ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती हैं, ये ये सारी चीज़ें बेसिकली गो थ्रू करना होता है इनसे। ये एक स्मूथ प्रोसेस है क्योंकि आपको रिसर्च और भी ज़्यादा करनी होती है। अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करने आ रहे हैं तो रिसर्च आपको और भी ज़्यादा करनी होती है। लेकिन Upstox के अंदर, ऐप के अंदर mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते टाइम ये ये चीज़ें आपको देखनी होती हैं। ये मैंने आपको इस वीडियो में बताई। तो अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप ज़रूर उसे कमेंट में पूछ लीजिए। बाकी इस सीरीज़ में आपको और भी बहुत सारी वीडियोस मिलने वाली हैं इन फ्यूचर ऑब्वियसली, तो उन सारी सीरीज़ को आप मिस ना करो और वो वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आप मिस ना करो, क्योंकि इन्वेस्टमेंट्स वगैरह तो आप करने ही वाले हो, तो वैल्यू होना, नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ऐप का ही आप इस्तेमाल करोगे मतलब इन्वेस्टमेंट वगैरह करने के लिए किसी भी ऐप का, चाहे ये हो चाहे कोई दूसरी ऐप हो, लेकिन उसके बारे में वो कैसे ऑपरेट करती है, क्या-क्या एक-एक जो वर्ड है उसका मतलब क्या है, ये ए यू एम इसका मतलब क्या है, ये बेंचमार्क इसका मतलब क्या है, ये एक्सपेंस रेशियो, इन सब का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन्हीं सबका, इन्हीं सब के बारे में हम बात करेंगे आने वाले फ्यूचर में और भी वीडियोज़ में, ठीक है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, अपना ध्यान जरूर रखिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।